हम्म लाइव है, कमेंट दिखा दे। गुड मॉर्निंग दोस्तों, राधे राधे सभी को, जय श्री कृष्णा। क्या हाल चाल है आप सभी साथियों के? सभी को नमस्कार। मैं विवेक आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Bihar Exams Wallah पर। तो कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप सभी लोग बहुत बढ़िया होंगे और आपकी क्लास भी बहुत लाजवाब चल रही होगी, आपकी पढ़ाई भी। तो जल्दी से फटाफट आ जाइए और बताइए कि मेरी आवाज क्लियर आ रही है, क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं? भैया माइक तो यहाँ रह गया यार, मैं पूरा स्टेटमेंट भूल गया। चलिए आवाज धीरे आ रही होगी है ना। चलो तो गुड मॉर्निंग सभी को नमस्कार। आज एक अगस्त है मेरे भाई, और आप सभी लोग जानते हैं कि आज से आपके पास कितने दिन है, डेढ़ सौ दिन है, है ना, जो मैंने आपको बताया था। फिलहाल कोई दिक्कत नहीं है भाई, बढ़िया मेहनत से लगन के साथ पढ़ते हैं मेहनत, है ना। चलिए तो फटाफट सभी लोग आएंगे और भैया निमंत्रण पत्र सभी लोग भेज देंगे एक बार, है ना। एक बार सभी लोग क्या करेंगे भाई, निमंत्रण पत्र सभी के पास भेज देंगे ताकि सभी लोग क्लास में आ जाएं। ठीक है मेरे भाई। चलिए तो सभी साथियों को नमस्कार है, सभी साथियों को नमस्कार। आ जाओ फटाफट सभी लोग मेरे भाई। चलिए चलिए मेरे भाई, तो सभी लोग आ चुके होंगे यहाँ पे। आइए तो याद रखिएगा आज लेट, अरे लेट हो गए यार, आज मोटरसाइकिल गड़बड़ हो गई। <laughs> चलिए फिलहाल सर आपसे कुछ पूछना है। हाँ ब्यूटी पूछो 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 पूछो। अरे लेट हो गए भैया, अब क्या फांसी की सजा दे दोगे क्या? हाँ <laughs> चलिए तो आज एक अगस्त है मेरे भाई, और आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। और याद रखिएगा आज जो क्वेश्चंस हैं आपको हिला के रख देंगे, क्योंकि ये जो क्वेश्चंस करंट अफेयर के हैं याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए। तो आज का पहला क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पे मेरा भाई, याद रखिएगा आज का पहला क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि नैनो गर्भ का मुख्य उद्देश्य क्या है। ठीक है, क्या उसका मुख्य उद्देश्य क्या है? अगर मैं बात करूं यहाँ पे तो study of the formation of exoplanets का है, या फिर डार्क मैटर्स की प्रकृति की जांच करना है, गुरुत्वाकर्षण तरंगों का पता लगाना और उनका अध्ययन करना है, या ब्रह्मांडीय माइक्रोवेव पृष्ठभूमि विकिरण की उत्पत्ति की खोज करना है। बताओ क्या होगा इस प्रश्न का आंसर। पहला ही क्वेश्चन धमाकेदार क्वेश्चन आपके सामने आया है, आंसर बताइए यहां पे क्या हो जाएगा मेरे भाई, बताइए। बहुत बढ़िया आंसर बताओ भैया, ग्रीन टी भिजवा दो यार, तुरंत बोल देना तो यार। क्या आंसर होगा यहाँ पे?
तो याद रखिएगा इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है मेरे भाई कि गुरुत्वाकर्षण, क्या मतलब होता है इसका, गुरुत्वाकर्षण, गुरुत्वाकर्षण तरंगों का पता लगाना और उनका अध्ययन करना ही क्या कहलाता है मेरे भाई, याद रखिएगा नेगो गर्व यहां पे कहलाता है। क्लियर है, याद रखिएगा। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, इस प्रश्न का राइट ऑप्शन क्या था मेरे भाई, सी राइट ऑप्शन हो जाएगा। इसको याद रखिए, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा यहाँ पे और कई लोगों का सही आंसर आया है। अगला क्वेश्चन आपके सामने यह है कि वियना में बाह्य आंतरिक मामलों के लिए संयुक्त राष्ट्र कार्यालय यूनेस्को के निर्देशक एवं में किसे नियुक्त किया गया है? एंटोनियो गुटरेस को, या फिर यहां पे मेरे भाई डी पिप्पो को, या आरती होला मैनी को, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। काजल ओझा, क्या क्या हुआ काजल, क्या समझ में नहीं आया? दीपक कुमार, हाँ भाई दीपक क्या हाल चाल है? क्लियर नहीं दिख रहा है? दिख तो रहा होगा, फॉन्ट थोड़ा छोटा हो गया ना, खैर कोई दिक्कत नहीं, फॉन्ट हल्का सा छोटा हुआ है। क्या आंसर होगा मेरे भाई? तो याद रखिएगा कि वियना में बाह्य आंतरिक मामलों के लिए संयुक्त राष्ट्र कार्यालय यूनेस्को के निदेशक एवं किसे नियुक्त किया गया है? एंटोनियो गुटरेस को किया गया है, या फिर यहाँ पे आपका सिमोनिटा डी पिप्पो को किया गया है, आरती होल्ला मैनी को, या उपरोक्त में से कोई नहीं, या उपरोक्त में से कोई नहीं। आंसर बताओ यहाँ पे क्या हो जाएगा। तो याद रखिएगा मेरे भाई आरती, आरती होल्ला मैनी को यहाँ पे क्या किया गया है, इसमें नियुक्त किया गया है। तो C will be the correct option यहाँ पे हो जाएगा। सी यहाँ पे क्या होगा मेरे भाई, राइट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट पे आइए, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा और प्रश्न यहाँ पे कह रहा है कि दुबई में आयोजित विश्व के पहले अंतरराष्ट्रीय महिला कबड्डी फाइनल में कौन सी चैंपियन बनी है? जो दुबई में आयोजित हुआ था विश्व के पहला महिला अंतरराष्ट्रीय, याद रखिएगा मेरे भाई, मैं पढ़ तो रहा हूं, क्वेश्चन पढ़ रहा हूं, आराम से देखो। यहाँ पे मैं यहाँ पे कह रहा हूं कि दुबई में आयोजित विश्व के पहले अंतरराष्ट्रीय महिला कबड्डी फाइनल में कौन सी टीम चैंपियन बनी है? Punjab Panthers, Uma Kolkata, Delhi Dynamites या फिर गुजरात एंजल्स, या फिर गुजरात एंजल्स। महिला कबड्डी में कौन सी टीम क्या बनी है मेरे भाई, चैंपियन बनी है? आंसर बताओ यहां पे क्या हो जाएगा, क्या आंसर होगा मेरे भाई यहाँ पे? दुबई में आयोजित पहले अंतरराष्ट्रीय महिला कबड्डी फाइनल में कौन सी टीम चैंपियन बनी है? तो याद रखिएगा मेरे भाई राइट ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा उमा कोलकाता। क्या होगा मेरे भाई? Uma Kolkata will be the correct option. तो याद रखिएगा यहाँ पे बी राइट ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा। क्लियर है यहाँ पे बी यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन आपके सामने हो जाएगा। नेक्स्ट पे आइए, अगला क्वेश्चन आपके सामने यह है, कह रहा है कि चंद्रयान थ्री कब लॉन्च होने वाला है? 10 अगस्त 2023, 13 जुलाई 2023, 5 जुलाई 2023, 21 अगस्त 2023। जो चंद्रयान थ्री है वो कहां से लॉन्च होने वाला है? Rohit Yadav FNC sir question कहां से लाए? मैंने कहा था ना कि 1 अगस्त से बिल्कुल जीरो से शुरुआत होगी, तो ये जीरो से शुरुआत है, याद रखिएगा, ठीक है। तो अब, अब जिसका भी करंट अफेयर कमजोर है भाई, छाप लेना इनको, लिख लेना इनको अच्छी तरीके से। पीडीएफ टेलीग्राम पे मिल जाएगी, डोंट वरी, टेंशन मत लीजिएगा, ठीक है। पीडीएफ आपको शेयर हो जाएगी, पीडीएफ की टेंशन मत लीजिएगा, लेकिन इसको छाप लीजिएगा, ये बहुत जरूरी है। ये तो याद रखिएगा, आप सभी को अच्छी तरीके से पता है कि 13 जुलाई 2023 को ही क्या हुआ है, चंद्रयान थ्री लॉन्च हुआ है, इसको आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, बी यहाँ पे राइट ऑप्शन हो जाएगा। आप ये मान लो कि आज ये आपकी पहली क्लास है, आप ये मान लो कि आज ये आपकी कौन सी क्लास है, पहली क्लास है, और आज से ही आप करंट अफेयर की शुरुआत कर रहे हो, इतना मान लो। उसी हिसाब से मैंने क्वेश्चन भी सेट किए हुए हैं, उसी हिसाब से आप ये मान के चलो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आइए। हालांकि 14 जुलाई को किया गया था चंद्रयान, याद रखिएगा इसके बारे में, 14 जुलाई 2023 को, ठीक है। ऑप्शन में 13 जुलाई है तो हमने 13 जुलाई को टिक लगा दिया है। नेक्स्ट पे आइए। अब देखो ये क्वेश्चन कितना बड़ा है और लेकिन बहुत ही प्यारा प्रश्न है। कह रहा है कि हाल ही में कौन से चिकित्सा संस्थान केंद्र सरकार स्वास्थ्य योजना के लाभार्थियों को कैशलेस उपचार सुविधाएं प्रदान करने में सक्षम है? मतलब आप ये कह लो कि कौन सा चिकित्सालय है जहां पे कैशलेस उपचार करने में क्या है सक्षम, मतलब पैसा नहीं देना है, इस चीज को आपको बताना है। AIIMS New Delhi, AIIMS Bhopal, AIIMS Jodhpur, AIIMS New Delhi, PGI Chandigarh और जिपमर पांडुचेरी, एम्स नई दिल्ली, अपोलो अस्पताल और फोर्टिस अस्पताल, AIIMS Delhi, Max health care या फिर मणिपाल हॉस्पिटल। बताओ क्या होगा इस प्रश्न का मेरे भाई राइट ऑप्शन। फटाफट इसका राइट आंसर यहां पे बताएंगे। तो कैशलेस में अगर मैं बात करूं यहां पे तो ध्यान से सुनिएगा मेरे भाई, कैशलेस में आपके सामने एम्स नई दिल्ली, एम्स में नई दिल्ली और पीजीआईएमआर याद रखिएगा अच्छी तरीके से, चंडीगढ़ और जिपमर पांडुचेरी, ये जो आपके अस्पताल है मेरे भाई, इनमें केंद्र सरकार ने जो सुविधा प्रदान की है वो कैशलेस की की है। किसकी की है? कैशलेस की यहां पर की है। तो B will be the correct option. Clear है? बी will be the यहां पे राइट ऑप्शन हो जाएगा। बहुत बढ़िया, कुछ लोगों का आंसर सही भी आया। नेक्स्ट पे आइए, कह रहे हैं यहाँ पे आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 का फाइनल मैच कहां खेला जाएगा? चेन्नई में, मुंबई में, कोलकाता में, अहमदाबाद में। आईसीआईसीआई का जो वर्ल्ड कप होगा उसका फाइनल मैच कहां पर खोला जाएगा? टेलीग्राम का लिंक कोई बता दो अनमोल, टेलीग्राम का लिंक मेरे भाई याद रखिएगा, करंट अफेयर भाई बाहुबली सर, ठीक है, current affair by Baahubali sir join कर लीजिएगा। तो अगर मैं बात करूं यहां पे कि आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 का फाइनल मैच कहां खेला जाएगा, तो चेन्नई में खेला जाएगा, मुंबई में, कोलकाता में और अहमदाबाद में। बताओ मेरे भाई कहां पर खेला जाएगा इसका फाइनल मैच? इसका फाइनल मैच कहां पर खेला जाएगा? तो आप सभी लोग जानते हैं कि सर इसका final match Narendra Modi stadium Ahmedabad में खेला जाएगा। क्लियर है यहाँ पे नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में इसका फाइनल मैच यहां पर खेला जाएगा मेरे भाई। तो D will be the correct option यहां पे आपके सामने हो जाएगा। क्या होगा? D will be the correct option, Ahmedabad में खेला जाएगा। नेक्स्ट पे आइए, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा और प्रश्न आप लोगों से कह रहा है कि टोल प्लाजा पर सहज क्रॉस ओवर प्रदान करने के लिए फास्ट टैग द्वारा किस तकनीकी का उपयोग किया जाता है? जीपीएस तकनीकी, ब्लूटूथ तकनीकी, रेडियो फ्रिक्वेंसी पहचान तकनीकी या फिर चुंबकीय पट्टीय प्रौद्योगिकी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे भाई, याद रखिएगा।
बताइए। जो आपका, जैसे आप लोग गाड़ी से जाते हो ना, जैसे गाड़ी से टोल पड़ा तो फास्टैग होता है, तो उस फास्टैग में किस पद्धति का प्रयोग करते हैं, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। ठीक है, तो इसमें आपके सामने तो जीपीएस तकनीकी है, एक आपके सामने ब्लूटूथ तकनीकी है, एक आपके सामने रेडियो फ्रिक्वेंसी पहचान तकनीकी है, और एक आपके सामने चुंबकीय पट्टी प्रौद्योगिकी है। चुंबकीय पट्टी प्रौद्योगिकी है। आंसर बताना है यहां पे आपको मेरे भाई क्या हो जाएगा, आंसर बताना है। तो याद रखिएगा मेरे भाई, इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? रेडियो फ्रिक्वेंसी पहचान तकनीकी। क्या होगा मेरे भाई? रेडियो फ्रिक्वेंसी पहचान तकनीकी यहां पे राइट ऑप्शन होगा। तो C will be the correct option. क्या होगा यहां पे? C will be the correct option यहां पे आपके सामने हो जाएगा। क्या होगा मेरे भाई? सी, रेडियो फ्रिक्वेंसी पहचान तकनीकी होती है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आइए, अगला क्वेश्चन आपके सामने यह है, प्रश्न कह रहा है कि किस शहर ने विशेष ओलंपिक विश्व खेल 2023 की मेजबानी की? जो ओलंपिक खेल 2023 है उसकी मेजबानी किसने की है? ठीक है, अगर क्वेश्चन नहीं दिख रहा है तो मैं पढ़ तो रहा हूं, है ना, पढ़ रहा हूं तो उसको देख के आराम से समझ लो। क्वेश्चन कह रहा है यहां पे कि किस शहर ने विशेष ओलंपिक विश्व खेल 2023 की मेजबानी की है? Berlin Germany, Delhi Bharat, London United Kingdom या फिर टोक्यो जापान, या फिर टोक्यो जापान। किस शहर ने विशेष ओलंपिक विश्व खेल 2023 की मेजबानी की है? बर्लिन जर्मनी है यहां पे, या आप कह सकते हो यहां पे Delhi Bharat, London United Kingdom या टोक्यो जापान। और हां, आज से करे, आज से Bihar GK और हिस्ट्री की क्लास स्टार्ट हो रही है। पानी की बोतल है वो देना, इसको भर देना, ताजी बोतल भर देना, ठीक है। बताओ मेरे भाई, तो आप सभी लोग जानते हैं क्या आंसर होगा यहां पे मेरे भाई? सभी लोगों को पता है बर्लिन जर्मनी, ठीक है, सभी लोग जानते हैं बर्लिन जर्मनी, तो ए यहां पे राइट ऑप्शन होगा। क्लियर है ए। भाई लंदन कहां, बर्लिन जर्मनी में तो हुआ था भाई। अगर मैं बात करूं यहां पे तो विशेष ओलंपिक विश्व खेल 2023 की मेजबानी किसने की है? तो आप सभी लोग जानते हैं बर्लिन जर्मनी ने की है, पता है कि नहीं? चलिए याद रखिएगा। <clears throat> चलो ठीक है, आ जाओ अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। चलिए अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने कि किस भारतीय महिला युगल जोड़ी ने ट्यूनिस में विश्व टेबल टेनिस कैंडिडेट टूर्नामेंट 2023 जीता है। मैं फिर से पढ़ रहा हूं, ध्यान से पढ़िएगा इसको। इसमें क्वेश्चन क्या है मेरे भाई? इसमें क्वेश्चन ये है कि किस भारतीय महिला युगल जोड़ी ने ट्यूनिस में विश्व टेबल टेनिस टूर्नामेंट का खिताब जीता है? सुरथी मुखर्जी और अहिका मुखर्जी, ठीक है, सौंदर्या या फिर आपका ऋतुजा भोसले या फिर रिया भाटिया और ऋतुजा भोसले या फिर आपकी सुतीर्थ मुखर्जी और रिया भाटिया। किसने जीता है मेरे भाई ये पुरस्कार? तो याद रखिएगा ये पुरस्कार जो जीता है मेरे भाई विश्व टेबल टेनिस, तो याद रखिएगा ये पुरस्कार जीतने वाली हैं सुतीर्थार्थ मुखर्जी और आहिका मुखर्जी, दोनों मुखर्जियों ने इस पुरस्कार को जीता है। तो राइट ऑप्शन क्या होगा यहाँ पे? A will be the correct option. चौवालीस परसेंट लोगों का आंसर सही भी आया है। कह रहा है दीक्षा डागर ने चेक लेडीज ओपन 2023 गोल्फ खिताब जीता, उसने किस अनोखी चुनौती या स्थिति पर पर काबू, पर काबू पा लिया है? ठीक है, देखो यहाँ पे क्वेश्चन, मेरी बात ध्यान से सुनो, बढ़िया क्वेश्चन है भाई, एग्जाम में फंसेगा। ठीक है, क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पे कि दीक्षा डागर ने चेक लेडीज ओपन 2023 गोल्फ खिताब जीता है, उसने किस अनोखी चुनौती या स्थिति पर काबू पा लिया है? तो याद रखिएगा यहाँ पे दृष्टिहीन, श्रवणहीन यानी वह सुन नहीं सकती, शारीरिक विकलांगता या फिर भाषा बाधा, लैंग्वेज बैरियर। बताइए किस पे इसने पा लिया मेरे भाई? देखते हैं कितने लोग इसका आंसर बता पाएंगे। तो याद रखिएगा इसका राइट ऑप्शन क्या होगा मेरे भाई? हेयरिंग लॉस, जिसकी श्रवण हानि है, हेयरिंग लॉस, इस पे इसने क्या किया मेरे भाई? काबू पा लिया है। तो राइट ऑप्शन यहां पे क्या होगा? राइट ऑप्शन आपके सामने यहां पर B will be the correct option होगा। बी यहां पे क्या होगा? राइट ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर है? <clears throat> हाँ मेरे भाई, Bihar GK की क्लास आज से स्टार्ट हो रही है, Bihar GK प्लस हिस्ट्री। मैं फिर से कह रहा हूं आप सभी लोगों से कि आज से Bihar GK, याद रखिएगा, Bihar GK plus <clears throat> plus history की क्लास स्टार्ट हो रही है आज से। ठीक है, टाइमिंग क्या है इसकी? टाइमिंग है मेरे भाई, याद रखिएगा, टाइमिंग है 11 एम, सुबह 11 बजे मैं पढ़ाऊंगा इसको। ठीक है, और बिल्कुल जीरो से, बिल्कुल जीरो से, ठीक है, जिन लोगों ने पहले भी इतिहास पढ़ा हुआ है बिहार, अब इसमें क्या होगा, इसमें भारतीय इतिहास भी शामिल रहेगा। मेरी बात ध्यान सुनिएगा, इसमें भारतीय इतिहास भी शामिल रहेगा और साथ में बिहार का इतिहास भी शामिल रहेगा। ठीक है, तो भारतीय इतिहास प्लस Bihar GK, ये दोनों ही मैं आपको पढ़ाने वाला हूं आज से। तो नई कॉपी ले लेना, ठीक है, नई कॉपी, नए पेन वगैरह खरीद लेना और नोट्स बनाने के लिए रेडी हो जाना। ठीक है मेरे भाई, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ आइए। अगला क्वेश्चन आपके सामने यहां पर यह रहा। क्वेश्चन कह रहा है कि इस वर्ष सऊदी अरब में कितने लोगों ने हज करने की उम्मीद है? ठीक है, 10 लाख लोगों की लगभग, 2 मिलियन, 3 मिलियन या फिर 4 मिलियन। ठीक है, इस वर्ष सऊदी अरब में कितने लोगों की हज करने की क्या है उम्मीद है मेरे भाई, बताइए क्या आंसर होगा यहाँ पे? तो याद रखिएगा लगभग लगभग अगर मान के चलूं तो 2023 में, अच्छा पोल नहीं दिया क्या, लगभग लगभग मान के चलूं तो 2023 में मेरे भाई लगभग लगभग अगर मान के चलता हूं तो 2 मिलियन, कितना, 2 मिलियन लोगों की हज करने की उम्मीद है मेरे भाई। 2 मिलियन लोगों की हज करने की क्या है उम्मीद है। क्लियर है, याद रखिएगा कितना, 2 मिलियन लोगों की हज करने की उम्मीद है। तो राइट ऑप्शन यहां पे क्या होगा, बी। मैं फिर से कह रहा हूं, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा सभी लोग, अगर किसी ने आज से पहले करंट अफेयर नहीं पढ़ा है तो ये अपनी जिंदगी की पहली क्लास मान ले वो।
वो आज अपने टेबल पे लिख दे, एक अगस्त आज से की हमने शुरुआत। डेढ़ सौ दिन है, डेढ़ सौ दिन में अगर आपने मेरी क्लासेस ले ली, लगातार पढ़ लिए, तो गारंटी कह रहा हूं जिस एग्जाम में बैठोगे फतेह हासिल कर लोगे। भूल जाओ आज से पहले क्या हुआ क्या नहीं हुआ, मैं भूल गया भैया, मैंने तो भुला दिया सारी चीजें। भूल जाओ आज से पहले क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, सब भूल जाओ। आज से नई शुरुआत करनी है और वो शुरुआत स्टार्ट हो चुकी है। इसीलिए मैं वो प्रश्न आपके सामने लेकर आया हूं जिन्हें आप भूलते चले जा रहे थे, लेकिन अब नहीं भूलोगे। लगभग लगभग अभी इसमें ढाई सौ क्वेश्चन और भी हैं, ढाई सौ क्वेश्चन। तो ये सीरीज तीन चार दिन चलेगी, ढाई सौ क्वेश्चन समाप्त हो जाएंगे। उसके बाद में एक अगस्त से लेकर जितने दिन तक होगा उसके करंट अफेयर करा दूंगा। टाइम ग्यारह बजे है, टाइम ग्यारह बजे, टाइम ग्यारह बजे से स्टार्ट होगी क्लास आज, ठीक है, ग्यारह बजे से। तो याद रखिएगा मेरे भाई, करेक्ट ऑप्शन यहां पे क्या होगा, दो मिलियन, तो बी यहां पे राइट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट पे आइए, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा और क्वेश्चन कह रहा है कि ईपीएफओ का फुल फॉर्म क्या है। मेरे भाई ईपीएफओ का फुल फॉर्म क्या है? प्रभावी पेंशन निधि संचालन, आवश्यक पेंशन निधि संगठन, आर्थिक एवं लाभदायक निधि कार्यालय, या फिर कर्मचारी भविष्य निधि संगठन, या फिर कर्मचारी भविष्य निधि संगठन। ईपीएफओ का फुल फॉर्म क्या होता है मेरे भाई? ईपीएफओ का, ईपीएफओ का फुल फॉर्म क्या होता है? चलिए, राज की बातें, पलक आज वो नहीं दिख रही, क्या नाम है उसका, पल्लवी झा नहीं दिखाई दे रही आज, कहां गई वो? चलिए, और भाई आप लोगों की कृपा से हमने फोन भी ले लिया, देख रहे हो आज छोटा सा फोन है यार, ये सस्ता फोन है, महंगा कभी खरीदते ही नहीं है, ठीक है। सर कुछ पूछना है, अरे ब्यूटी पूछ तो लो। क्या आंसर होगा मेरे भाई? कर्मचारी भविष्य निधि संगठन, डी यहां पे राइट ऑप्शन होगा, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन, ठीक है। नेक्स्ट पे आइए, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा मेरे भाई। क्वेश्चन कह रहा है कि हाल ही में हुए संसदीय चुनाव में ग्रीस के प्रधानमंत्री के रूप में किसे पुनः चुना गया? ग्रीस के प्रधानमंत्री के रूप में किसे पुनः चुना गया? बात करें हम लोग यहां पे एलेक्स सिप्रिस को, क्यूरिकोस को, या फिर एंटोनिस को, या फिर आपका जियांगबो निंग को। आईफोन लिए हैं सर, अरे राज की बातें, आईफोन हम नहीं खरीद पाएंगे भैया, हम लोग, हम लोगों के लिए आईफोन नहीं बना है, आईफोन बड़े बड़े लोगों के लिए बना है, हम कोई बड़े लोग थोड़ी ना है, हैं? हमारे लिए तो खाली ये ओप्पो वीवो वाले ही फोन बना पाते हैं भाई। <laughs> कम बजट में ज्यादा से ज्यादा चीजें मिलती हैं, हैं? कम बजट में चीजें पूरी देगा वो। तो याद रखिएगा कौन बना है मेरे भाई, याद रखिएगा मेरे भाई, क्यारीकोस, क्यारीकोस, यहाँ पे क्यारीकोस जो आपके हैं ये पुनः चुने गए हैं, याद रखिएगा। यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या होगा? करेक्ट ऑप्शन बी यहां पर हो जाएगा मेरे भाई। क्या होगा? B will be the right option हो जाएगा। इनको पुनः क्या बनाया गया है? पुनः इनको मेरे भाई प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है ग्रीस में। नेक्स्ट पे आइए, मिस्र की यात्रा के दौरान राष्ट्रपति सीसी द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मिस्र का कौन सा सर्वोच्च राजकीय पुरस्कार प्रदान किया गया है? बताओ मेरे भाई क्या आंसर होगा? चलिए आंसर बताओ यहां पे क्या होगा कि मिस्र की यात्रा के दौरान राष्ट्रपति सीसी द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मिस्र का कौन सा सर्वोच्च राजकीय सम्मान दिया गया है? ठीक है, order of Nile, order of merit, उत्कृष्टता का क्रम और ऑर्डर ऑर्डर ऑफ फिरौन। <clears throat> बताइए मेरे भाई, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। मिस्र के राष्ट्रपति का नाम क्या है? अब्दुल फतेह सिंह, याद रखिएगा अब्दुल फतेह सिंह। तो कौन सा पुरस्कार दिया गया मेरे भाई? ऑर्डर ऑफ नील, याद रखिएगा मेरे भाई, ऑर्डर ऑफ नील का पुरस्कार दिया गया है। और मिस्र के राष्ट्रपति, याद रखिएगा मेरे भाई अच्छी तरीके से, ठीक है। चलिए तो क्या क्या मेरे भाई इसका आंसर हो जाएगा? A, A will be the correct option, ठीक है। चलिए बी आंसर लगा रहे ऑर्डर ऑफ मेरिट, नहीं ऑर्डर ऑफ मेरिट कहां दिया गया मेरी? ऑर्डर ऑफ नील दिया गया है, ऑर्डर ऑफ नील दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट पे आइए, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा मेरे भाई। चलो इसको थोड़ा सा आगे करते हैं हम लोग। हाँ नहीं पढ़ लो, ये भी क्वेश्चन बढ़िया है कि भारत का पहला बूस्टर वैक्सीन किस कोविड नाइनटीन वेरिएंट को लक्षित करने के लिए डिजाइन किया गया है, है ना। अगर हम लोग बात करें डेल्टा संकरण को या अल्फा संस्करण को, ओमिक्रॉन को या फिर बीटा संस्करण को, ये काफी चर्चित में भी था मेरे भाई, ये काफी चर्चित में भी था, ये काफी चर्चित में भी था भाई। कोविड का एक नया वेरिएंट आया था ना जिसको बोलते हैं ओमिक्रॉन वेरिएंट। भाई ओमिक्रॉन वेरिएंट आया था कि नहीं आया था बताओ? ओमिक्रॉन वेरिएंट आया था, तो C will be the correct option यहां पे होगा। क्या होगा? सी यहां पे राइट ऑप्शन आपके सामने हो जाएगा, ठीक है। चलिए और एक मजे की बात बताऊं, मैं दिल्ली से फोन लेने गया था, ठीक है, और ज्यादा बड़ी दुकानों में तो भाई अपन वैसे भी नहीं घुसते हैं, है ना, ना उतना पैसा है उतना ही जाते हैं। छोटी सी एक दुकान थी, वहां पे गया था, तो वहां पे जो शॉप था मेरे भाई, जो दे रहा था लड़का था, उसकी एज भी बाईस तेईस साल की होगी, ठीक है। पंद्रह मिनट तो भाई वो मुझे देखता रहा, घूरता रहा।
पंद्रह मिनट तो, तो उसने मुझे घूरा अच्छी तरीके से। मैंने कहा ये घूर क्यों रहा है, क्या हो गया इसको? बाद में कहता है सर मैंने आपको कहीं देखा है। तो मैंने कहा देखा होगा यार आज से दस पंद्रह साल पहले। बोला नहीं सर मैंने आपको कहीं देखा है, मुझे लग रहा है कि। उसने फटाक से खोला भाई यूट्यूब, बोले कि आइए आप ही तो बाहुबली सर। मैंने कहा मैं ही हूँ। कि सर सर सर, निकला बाहर तुरंत पैर वैर छुए उसने भाई कि सर बैठिए बैठिए, पानी वानी पीजिए आराम से। तो मैंने कहा किसकी तैयारी कर रहे हो? कि सर दिल्ली पुलिस की और बिहार पुलिस का फॉर्म डाल दिया मैंने। मैंने कहा बहुत बढ़िया। <laughs> समझ रहे हो कि नहीं? तो इतने बड़े सम्मान के अलावा और क्या चाहिए यार, हा? चलो आइए अगले क्वेश्चन की तरफ कि निजी रूसी सैन्य कंपनी वैगनर का प्रमुख कौन है? बताओ। येवगेनी या फिर अलेक्जेंडर या फिर व्लादिमीर पुतिन या फिर संगई शोगु। आंसर क्या होगा यहां पे? डिस्काउंट मिला फिर? अरे भाई उसी ने ही सजेस्ट किया फिर मुझे, बोला कि सर ये वाला फोन ले जाओ, सबसे सस्ता है और सबसे अच्छा फोन है ये। <laughs> मैंने कहा खराब हुआ ना वो सोच ले क्लास से फिर तुझे ब्लॉक करवा दूंगा। शायद कमेंट बॉक्स में है भी, देखूं है कि नहीं वो है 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 मुस्कुरा रहा है। <laughs> चलो कह रहा सर मेरा नाम मत लीजिएगा, चलो नहीं लूंगा। वो कमेंट बॉक्स में तुम लोगों के साथ ही है वो। <laughs> चलो क्या आंसर होगा? निजी सैन्य रूसी कंपनी वैगनर का प्रमुख नेता कौन है मेरे भाई? वैगनर का प्रमुख नेता कौन है? तो याद रखिएगा आपके सामने ऑप्शन क्या होगा? ए येवगिनी प्रिगोझिन। याद रखिएगा A will be the correct answer. और मेरी बात याद रखिएगा अच्छी तरीके से, मेरी बात अच्छी तरीके से याद रखिएगा कि आप सभी लोग ये जो करंट अफेयर में पढ़ा रहा हूं ना, हल्के में मत लेना मेरे भाई, हल्के में ले लो करंट अफेयर को, इसको हल्के में नहीं लेना है। ये करंट अफेयर आपको नोट्स बनाने हैं, नोट्स बना लो, नहीं तो इसकी पीपीटी या पीडीएफ मैं अपलोड कर देता हूं टेलीग्राम पे, तो वहां से पीडीएफ को डाउनलोड करके और पूरा पढ़ लेना है इसको, ठीक है? इसको मिस नहीं करना है किसी भी हालत में। नेक्स्ट पे आइए, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा कि हिंदी भाषा श्रेणी में बाल साहित्य पुरस्कार 2023 किसने जीता है? बताओ मेरे भाई। एकनाथ ने, एकनाथ अहोड़ ने, सूरनाथ सिंह ने, विशाखा विश्वनाथ और सुधा मूर्ति और सुधा मूर्ति। बताइए क्या आंसर होगा? सर नाम बताइए कौन है? अरे नहीं गोपाल, क्यों नाम बताए? वो मना किया कि सर नाम मत बताइएगा मेरा। मैंने कहा क्यों? बोला सर कोई दिल्ली का होगा तो आ जाएगा, उसके लिए अलग से डिस्काउंट करना पड़ेगा। <laughs> खैर वो पढ़ाई कर रहा है अभी, जब बिहार पुलिस में सिलेक्ट होगा तो जरूर उसका नाम लिया जाएगा, है ना। चलिए क्या आंसर होगा मेरे भाई?
याद रखिएगा अच्छी तरीके से। यहां पे हिंदी भाषा श्रेणी में बाल साहित्य पुरस्कार 2023 किसने जीता है? तो मेरे भाई याद रखिएगा सूर्यनाथ सिंह से। किसने जीता है मेरे भाई? सूर्यनाथ सिंह ने यहां पर यह पुरस्कार को जीता है। B will be the correct option. क्या होगा? B will be the correct option. Apple Bharat में एप्पल कार्ड पेश करने के लिए किस बैंक के साथ सहयोग करने की योजना बना रहा है? ठीक है, ICICI bank, HDFC bank, State Bank of India और एक्सिस बैंक। बताइए क्या आंसर होगा? आंसर बताओ मेरे भाई क्या होगा? रवि कुमारी, सॉरी सर मैं गलत हो गया। अरे आज माफी है, आज किसी को डांटूंगा थोड़ी ना मैं, गलत करो चाहे सही करो, आज कोई दिक्कत नहीं है। आज फर्स्ट और लास्ट में बात ही नहीं चलेगी, समझ रहे हो? क्योंकि आज तो आपकी जीवन की शुरुआत है, आज आपकी क्लास पहली है, ये मान के चलो। और ऐस, ऐसे ही मान के मैं चल रहा हूं, डेढ़ सौ दिन है मेरे भाई, डेढ़ सौ दिन। जो जो ये कहता हूं ना कि सर मुझे याद नहीं होता है, मैं समझ नहीं पाता, मैं भूल जाता हूं, मैं बहुत कमजोर हूं, मैं गधा हूं, सुअर हूं, ये हूं वो हूं, मुझे नहीं समझ में आता, तो भाई आज से शुरुआत कर दे। श्री गणेश बोलते आज मंगलवार है, हनुमान चालीसा पढ़ने के बाद करंट अफेयर को तुरंत पढ़ डालना जितने भी क्वेश्चन मिले। ग्यारह बजे हिस्ट्री की क्लास में और जी बिहार की क्लास में दोनों में आ जाना। नई कॉपी और नया पेन लेके आना, रफ कॉपी मत उठा लाना, है ना। लड़के क्या करते हैं उसी में रफ में गणित, जीएस, हिस्ट्री, भूगोल सब लिख देंगे। नई कॉपी ले लेना और शाम को सात बजे वाली क्लास में भी रहना, बस बेड़ा पार हो जाएगा भाई, याद रखिएगा। चलिए तो क्या आंसर होगा यहां पे मेरे भाई? आंसर बताओ इस प्रश्न का क्या होगा, ठीक है। तो याद रखिएगा मेरे भाई एचडीएफसी बैंक यहां पे राइट ऑप्शन होगा। क्या होगा? एचडीएफसी बैंक, बी यहां पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, बी। तो पैंसठ परसेंट लोगों का आंसर सही भी आ रहा है, ये भी बात है। <clears throat> पल्लवी झा, हाँ भाई पल्लवी क्या हाल चाल है? अच्छा पूजा कर रही थी, अच्छा अच्छा पूजा, चलो फिर कोई दिक्कत नहीं है। मैं तुमको बहुत देर से देख रहा था, मैंने कि पल्लवी बहन आज कहाँ चली गई, छोटी भी नहीं है आज। चलो आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा कि अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक दिवस हर साल किस तारीख को मनाया जाता है? 21 जून को, 19 जून को, 7 जून को या फिर 23 जून को? जो अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक दिवस है वो कब मनाते हैं मेरे भाई? अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक दिवस। पेट पूजा, डट <laughs> मुझे लगा ये पूजा कर रही होगी, है? खाना ठूस रही थी ये। <laughs> चलिए तो क्या आंसर होगा इसका? तो याद रखिएगा ओलंपिक दिवस, तो 23 जून को ओलंपिक दिवस मनाते हैं। कब मनाते हैं मेरे भाई? 23 जून को। क्लियर है? अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक दिवस कब मनाते हैं? 23 जून को मनाते हैं। तो याद रखिएगा राइट ऑप्शन क्या होगा यहाँ पे? D will be the correct option होगा। और आप सभी लोग जानते हैं मेरे भाई क्या कि 21 जून को क्या मनाते हैं? तो योगा दिवस मनाते हैं। क्या मनाते हैं मेरे भाई? योगा दिवस मनाते हैं आपका 21 जून को। कब मनाते हैं? 21 जून को आपको योगा दिवस मनाया जाता है।
क्लियर है? चलिए मेरे भाई आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा और क्वेश्चन आपके सामने आ गया मेरे भाई। क्वेश्चन कह रहा है कि अमेजन के अमेजन के वर्तमान सीईओ कौन है? अमेजन के वर्तमान सीईओ कौन है? एडम एडम मोसरी है, लिंडा है, या फिर एंडी जेसी है, या फिर केविन भारती मित्तल है। अमेजॉन के वर्तमान अमेजॉन के वर्तमान रवि पटेल, क्या हुआ आपका साथ भी कभी? क्या भाई तू इतना उदास क्यों है, है? जादू टोना छोड़ के चली गई क्या? शकल से तो लगता नहीं जादू टोना होगी तेरी, है? <laughs> बताओ क्या आंसर होगा? तो याद रखिएगा एंडी जेसी। अमेजॉन के वर्तमान सीईओ कौन है मेरे भाई? तो एंडी जेसी यहां पे आंसर होगा, ठीक है, एंडी जेसी। तो राइट ऑप्शन यहां पे क्या होगा मेरे भाई? C will be the correct option. C यहां पे क्या होगा? राइट ऑप्शन आपके सामने हो जाएगा। नेक्स्ट पे आइए, अगला क्वेश्चन कह रहा है यहां पे मेरे भाई, याद रखिएगा प्रश्न आपके सामने कि जून 2023 में कौन सी कंपनी गुजरात में चिप असेंबली और परीक्षण सुविधा में निवेश करने का योजना बना रही है? एक तो आपकी इंटेल है, सैमसंग है, माइक्रोन है और टी टी टीएसएमसी है। बताइए क्या आंसर होगा, बताइए आंसर बताओ यहां पे क्या होगा। यार मैसेज देखो तीन सौ छप्पन है, एक बार निमंत्रण पत्र भेज दो, आज पहली क्लास में चार सौ करा दो मेरे भाई, जल्दी से फटाफट निमंत्रण भेज दो। पहली क्लास में आज कितना करा दो मेरे भाई? चार सौ करा दो आज, जल्दी से जल्दी से फटाफट जल्दी से चार सौ करा दो आज। क्या आंसर होगा मेरे भाई? Micron will be the correct option, Micron will be the correct option आपके सामने यहां पर हो जाएगा, ठीक है। हाँ भाई, आज पहली क्लास में चार सौ का आंकड़ा पहुंचना चाहिए मेरे भाई, कितने का? चार सौ, चार सौ का पहुंचना चाहिए। तो यार राइट ऑप्शन क्या होगा? C will be the correct option, ठीक है। नेक्स्ट पे आइए, कौन सा देश दुनिया की सबसे तेज motor bike race moto moto GP 2023 की मेजबानी करेगा? बताइए। इंग्लैंड, भारत, नेपाल और ऑस्ट्रेलिया। कौन सा देश दुनिया की सबसे तेज motor bike race Moto GP 2023 की मेजबानी करेगा? आंसर बताओ यहां पे क्या होगा। बहुत बढ़िया, बताइए मेरे भाई आंसर बताइए यहां पे क्या होगा, कौन सा देश करेगा मेरे भाई?
तो आप सभी लोग जानते हैं उत्तर प्रदेश में होने वाला है। इंडिया, भारत, तो याद रखिएगा Bharat will be the correct option यहां पे होगा भारत। तो यहां पे आंसर क्या होगा मेरे भाई? बी। बी यहां पे राइट ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट पे आइए। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा मेरे भाई, और प्रश्न क्या कह रहा है? प्रश्न कह रहा है कि भारत में पीएम किसान योजना का उद्देश्य क्या है? भाई मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट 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 मोस्ट, बस इतना मोस्ट बहुत है, इंपॉर्टेंट इतना क्वेश्चन है ये कि भारत में पीएम किसान योजना का उद्देश्य क्या है। पहला तो ये मेरे भाई कि किसानों को बीमा कवरेज प्रदान करना है, कृषि उपकरणों के लिए किसानों की वित्तीय सहायता प्रदान करना है, जैविक कृषि पद्धतियों को बढ़ावा देना है, किसानों के बैंक खातों में एक मौद्रिक राशि हस्तांतरित करनी है। क्या होगा यार बताइए? अभी तक आप लोगों ने, अभी तक आप लोगों ने 400 नहीं करवाए हैं, 50 लड़के जोड़ने वो भी नहीं जोड़ पा रहे हो है भाई। पलक एक बार शेयर तो करो, कूल डाउन यार भाई, एक बार कर दे शेयर यार। चलिए बताइए, रोहित यादव एफएनसी, अभिनव पांडे गोलू, हाँ भाई अभिनव क्या हाल चाल है भाई? काफी दिनों बाद तुमसे मुलाकात हो रही है, हाँ? तो याद रखिएगा पीएम किसान, पीएम किसान योजना का उद्देश्य क्या है? तो मेरे भाई याद रखिएगा इसका उद्देश्य है कि किसानों के, किसानों के बैंक खातों में एक मौद्रिक राशि हस्तांतरित करना। ठीक है, याद रखिएगा मेरे भाई, to transfer monetary amount to farmers bank account. ठीक है, तो यहां पे राइट ऑप्शन क्या होगा मेरे भाई? D will be the correct option आपके सामने हो जाएगा, जो कि मात्र 10% लोगों ने इसका आंसर बताया हुआ है। और इसीलिए क्या था, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसीलिए क्या था मेरे भाई, ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस था। ठीक है, लगभग लगभग 6000 रुपए मिलते हैं। ठीक है, लगभग लगभग 6000 रुपए मिलते हैं इसमें। ठीक है, 6000 रुपए। चलिए आइए अगले क्वेश्चन की तरफ मेरे भाई। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। प्रश्न कह रहा है कि किस एरोस्पेस कंपनी ने फाइटर जेट इंजन के निर्माण के लिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? पहला आपके सामने कि जी एरोस्पेस, लॉकहीड मार्टिन, बोइंग या फिर एयरबस, या फिर आपका एयरबस। बताइए मेरे भाई क्या आंसर होगा?
तो याद रखिएगा इस प्रश्न का जो राइट ऑप्शन होगा वो क्या होगा मेरे भाई? जीई एरोस्पेस। क्या होगा? जीई एरोस्पेस यहां पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। A will be the right option होगा। ठीक है, नेक्स्ट पे आइए। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन कह रहा है कि 20 जून 2023 को किस देश ने संयुक्त राष्ट्र में साजिद मीर को वैश्विक आतंकवादी घोषित घोषित करने के प्रस्ताव को अवरुद्ध कर दिया है? चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, पाकिस्तान और भारत। बताइए क्वेश्चन नंबर 25 का आंसर बताओ मेरे भाई, यहां पर क्या हो जाएगा? बताइए मेरे भाई आंसर यहां पे क्या होगा? तो याद रखिएगा मेरे भाई 20 जून 2023 को किस देश ने संयुक्त राष्ट्र में साजिद मीर को वैश्विक आतंकवादी घोषित करने के प्रस्ताव को अवरुद्ध कर दिया है? क्या आंसर होगा मेरे भाई? तो याद रखिएगा मेरे भाई, अगर मैं बात करूं इसके बारे में तो China will be the correct option होगा, क्योंकि यहां पे कहना है कि देखो क्वेश्चन कह रहा है कि किस देश ने संयुक्त राष्ट्र में साजिद मीर को वैश्विक आतंकवादी घोषित करने के प्रस्ताव को अवरुद्ध कर दिया है, और साजिद मीर तो आपको पता है कि पाकिस्तान का ही है, तो चीन ने ही इसको क्या किया, अवरुद्ध किया मेरे भाई। तो राइट ऑप्शन यहां पे क्या होगा? यहां पे China will be the correct option होगा। यहां पे चाइना क्या होगा मेरे भाई? चाइना है ना, China will be the right option यहां पे हो जाएगा। अरे मेरे भाई एक बार फटाफट कर तो दो यार, हाँ एक बार जल्दी से फटाफट कर दो यार, आप लोग भी मतलब कंजूसी करते हो तुम लोग भी। नेक्स्ट पे आओ। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि 20 जून 2023 को उत्तर भारत के पहले स्किन बैंक का उद्घाटन कहां पर किया गया था? और एक बात और याद रखिएगा अच्छी तरीके से, ये जो क्वेश्चंस मैं करा रहा हूं ना, ये आज एन केन प्रकारेण चाहे कुछ भी हो जाए इनको आज याद कर लेना है, आज का काम आज ही निपटा देना है। अभी क्लास खत्म हो जाएगी उसके बाद आराम से इसको नोट कर लेना और एक बार 2x की स्पीड से लगाकर देख लेना फटाफट जल्दी से, ठीक है। यानी ये आपका आज का टास्क है कि आज गुरुजी ने 25-30 क्वेश्चन कराए हैं, उसको मुझे आज याद कर लेना है, ठीक है। अगर आपकी मित्र मंडली हो, दोस्त हो या कोई आपका टेलीग्राम ग्रुप बना हुआ हो तो आप टेलीग्राम ग्रुप में भी इन क्वेश्चंस को शेयर कर दीजिएगा। भाई मान के चलो आपका ग्रुप बना हुआ है 20-25 लड़कों का, अब जिसको जिसको क्वेश्चन याद है उसने भेज दिया कि बताओ अच्छा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, बताओ अच्छा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो एक डिस्कशन ग्रुप बना लो, उसमें आराम से डिस्कस किया करो। लेकिन समस्या क्या है ना, चलिए क्वेश्चन बवाल है सर। <laughs> बताइए पल्लवी जी क्या आंसर होगा?
उत्तर भारत के पहले स्किन बैंक का उद्घाटन कहां पे किया गया? तो आप सभी लोग जानते हैं कि दिल्ली, और दिल्ली में किस अस्पताल में? सफदरजंग हॉस्पिटल न्यू दिल्ली। याद रखिएगा सफदरजंग अस्पताल न्यू दिल्ली में किया गया है। तो A will be the correct option आपके सामने यहां पर हो जाएगा। ए यहां पे क्या होगा? राइट ऑप्शन आपके सामने हो जाएगा। क्लियर है? चलिए ए यहां पे राइट ऑप्शन आपके सामने हो जाएगा। नेक्स्ट पे आइए, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा कि कौन सा मेट्रो स्टेशन भारत का सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन होगा? ठीक है, Chennai metro station, Howrah metro station, Thane metro station या फिर इंदौर मेट्रो स्टेशन। क्वेश्चन आपके सामने है कि कौन सा मेट्रो स्टेशन भारत का सबसे भारत का सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन होगा? बताइए क्या आंसर होगा मेरे भाई। अरे आज जिसका गलत हो रहा है कोई दिक्कत नहीं है, आज मैं कह रहा हूं ना, आज माफी है भाई, आज आप गलत करो सही करो डजेंट मैटर। और यही पीपीटी याद रखना, यही पीपीटी आज से 10 दिन बाद पढ़ाऊंगा, मैं पहले ही बता रहा हूं, इसी पीपीटी को, इन्हीं क्वेश्चंस को आज से कितने दिन बाद, 10 या 15 दिन बाद पढ़ाऊंगा इसी पीपीटी को। तो याद रखिएगा कि बेहतरीन तरीके से क्वेश्चंस को याद करने हैं, उस दिन गलत ना हो जाए बस। बताइए क्या आंसर होगा मेरे भाई? तो याद रखिएगा राइट ऑप्शन क्या होगा मेरे भाई? Howrah, Howrah metro station will be the correct option. क्या होगा मेरे भाई? Howrah metro station will be the correct option. तो राइट ऑप्शन क्या होगा? बी यहां पे राइट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, B, B will be the correct option यहां पे होगा। नेक्स्ट पे आइए, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा मेरे भाई, और प्रश्न कह रहा है कि नौवें अंतरराष्ट्रीय योग दिवस पर न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में योग सत्र का नेतृत्व किसने किया? ठीक है, Donald Trump, Angela Merkel, Narendra Modi और जस्टिन ट्रूडो। नरेंद्र मोदी और जस्टिन ट्रूडो, बताइए आंसर क्या होगा? चलो आंसर बताओ यहां पे क्या हो जाएगा कि नौवें अंतरराष्ट्रीय योग दिवस पर न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में योग सत्र का नेतृत्व किसने किया है? तो याद रखिएगा मेरे भाई, Narendra Modi will be the correct option. क्या होगा? नरेंद्र मोदी यहां पे राइट ऑप्शन होगा। C will be the correct option आपके सामने हो जाएगा, नरेंद्र मोदी। ठीक है, बहुत बढ़िया। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, कह रहा है कि 20 जून को भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? किसने कार्यभार संभाला है? अमित अग्रवाल ने, सुबोध कुमार सिंह ने, रुपिंदर सिंह ने या फिर आकाश त्रिपाठी ने? या फिर आकाश त्रिपाठी ने?
है ना, कि 20 जून को भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? एक आपके सामने अमित अग्रवाल, सुबोध कुमार सिंह, रूपिंदर सिंह और आकाश त्रिपाठी। आंसर बताओ मेरे भाई इस प्रश्न का यहां पे क्या हो जाएगा। चलिए तो याद रखिएगा करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, आप सभी को पता है कि Amit, Amit Agarwal, Amit Agarwal will be the correct option यहां पे हो जाएगा ए। ठीक है, ए राइट ऑप्शन यहां पे हो जाएगा। लगभग 25% लोगों ने इसका आंसर दिया ही है। बिहार पुलिस तुमको ही दुल्हन बनाएंगे, <laughs> बिहार पुलिस तुमको ही दुल्हन बनाएंगे, बहुत सही। कहने से नहीं बन जाओगे भाई, उसके लिए खूब मेहनत करनी पड़ेगी, खूब पसीना बहाना पड़ेगा। आइए आज का अंतिम क्वेश्चन, खाली तीसरी क्वेश्चन मैं आज करा रहा हूं कि किस भारतीय एथलीट ने 19 जून 2023 को भुवनेश्वर में अंतरराज्य चैंपियनशिप में एक नया एशियाई शॉटपुट रिकॉर्ड बनाया है? विकास गोडा, जुगराज सिंह और तजिंदर पाल सिंह तूर और मोहम्मद यासर और मोहम्मद यासर। बताइए, ये आज का अंतिम क्वेश्चन है। क्या हुआ पल्लवी, कौन जलता है सबसे, कौन जल रहा है भाई, क्या हुआ? तुम लोग अलग ही तुम लोगों का रहता है भाई। क्या होगा आंसर मेरे भाई? तो याद रखिएगा राइट ऑप्शन क्या होगा, तजिंदर, तजिंदर सिंह तूर, तजिंदर, तजिंदर पाल सिंह तूर यहां पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। C will be the right option, C will be the correct option आपके सामने हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो ये 30 क्वेश्चन, देखो क्वेश्चन बहुत है मेरे भाई, क्वेश्चंस बहुत हैं, इसके आगे के मैं कल क्वेश्चंस कराऊंगा। तो आज आपको क्या करना है, आज आपको ये 30 के 30 क्वेश्चंस को क्या करना है मेरे भाई, इन 30 प्रश्नों को आज आपको बहुत ध्यानपूर्वक तरीके से याद करना है, समझना है, बारीकियों से इनको पढ़ना है, इन 30 प्रश्नों को। ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा देख लेते हैं कि आज इस पोल में किसका किसका स्थान है, है ना। चलिए तो रोहित यादव एफएनसी आज पहले नंबर पर आ चुके हैं और ये पहली बार आज पहले स्थान पर आया है रोहित, रोहित यादव एफएनसी पहली बार आया है यहां पर, है ना, याद रखिएगा। सर प्लीज भोजपुरी बोलिए, का हो दे देंगे तो बुक का नाच के यहीं गिर जाओगे धन्य से अभी, है, भोजपुरी बोलिए। <laughs> हाँ भाई, रोहित यादव एफएनसी पहले नंबर पर, भीराम कुमार यहां पर दूसरे नंबर पर है। ये लड़का मुझे बड़ा सही लगता है भीराम कुमार, है ना, डिप्लोमा स्टूडेंट है ना ये। <laughs> ये दूसरे नंबर पर आया है। तीसरे नंबर पर इट्स विक्की राजपूत, मधु चौथे नंबर पर, पलक, यहाँ पे पलक ने काफी अच्छा स्थान, पांचवा स्थान हासिल किया है। और अनिशा ये आपकी आई है मेरे भाई छठे नंबर पर, राज की बातें सातवें पर है, प्रकृति झा, प्रतीक झा आठवें नंबर पर, और सुबोध पांडे यहां पर दसवें पर है, है ना। और ये सारी की सारी रैंकिंग है मेरे भाई। बिहार पुलिस तुमको ही दुल्हन बनाएंगे, चलो तुम दुल्हन बना लो भाई, अट्ठाईसवें नंबर पर हो तुम, ठीक है। चलिए तो ये आपकी रैंकिंग थी, पल्लवी बयालीसवें नंबर पर है इस समय। चलिए तो ये अनिष्का सिंह आप तिरपन में हो, तो ये आप लोगों की रैंकिंग है मेरे भाई। और मैं फिर से आपको बता दूं कि दोपहर ग्यारह बजे, आज दोपहर ग्यारह बजे एक कॉपी ले लेना, ठीक है, नए पेन खरीद लो अभी जाके मार्केट से, दन्ने से जाके कॉपी पेन ले आओ, क्योंकि उस क्लास में मैं आपको बिल्कुल बेसिक से, बिल्कुल बेसिक से हिस्ट्री, ठीक है, बिल्कुल बेसिक से हिस्ट्री प्लस बिहार प्लस बिहार दोनों ही मैं आपको पढ़ाने वाला हूं और बिल्कुल बेसिक से पढ़ाने वाला हूं। तो बिल्कुल बेसिक से क्लास वहां पे आपकी ये चलने वाली है, क्लियर है, बिल्कुल बेसिक से चलेगी क्लास, ठीक है मेरे भाई। चलिए तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे आप सभी लोगों से नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much, bye bye, take care. Paid class इसी में है।